नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel current affairs by Ravi पर। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भारत में राष्ट्रपति के चुनाव हो चुके हैं, जिसमें कि हमें पहली बार एक आदिवासी राष्ट्रपति का चेहरा देखने को मिला है। ऐसा करने वाली कोई और नहीं, द्रौपदी मुर्मू जी हैं, जो कि भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति बनी है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको द्रौपदी मुर्मू और राष्ट्रपति के बारे में महत्वपूर्ण प्रश्न पढ़ाने वाला हूँ। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये वीडियो देखने के बाद आपसे आपके एग्जाम में राष्ट्रपति के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल और बेनिफिशियल रहने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? सही आंसर है ऑप्शन बी, द्रौपदी मुर्मू। तो ये आपको याद रखना है कि द्रौपदी मुर्मू भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति बनी है। अगला प्रश्न है, द्रौपदी मुर्मू भारत की कौन से नंबर की राष्ट्रपति बनी है? तो ये भी आपको याद रखना है। सही आंसर है ऑप्शन सी, पंद्रहवें नंबर की। तो द्रौपदी मुर्मू पंद्रहवें नंबर की भारत की राष्ट्रपति बनी है। अगला क्वेश्चन, द्रौपदी मुर्मू किस जनजाति से संबंध रखती हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी, संथाल जनजाति से। तो संथाल जनजाति से द्रौपदी मुर्मू जो कि भारत की राष्ट्रपति बनी है संबंध रखती हैं, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, द्रौपदी मुर्मू का संबंध किस पार्टी से है? सही आंसर है option A, Bharatiya Janata party से। ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, द्रौपदी मुर्मू का जन्म कब हुआ था? सही आंसर है ऑप्शन बी, 20 जून 1958 में। तो द्रौपदी मुर्मू का जन्म 20 जून 1958 में हुआ है, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्रौपदी मुर्मू का जन्म कहाँ हुआ था? सही आंसर है ऑप्शन बी, मयूरभंज ओडिशा में। तो द्रौपदी मुर्मू का जन्म मयूरभंज ओडिशा में हुआ है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, 2015 में द्रौपदी मुर्मू किस राज्य की पहली महिला राज्यपाल बनी थी? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। सही आंसर है ऑप्शन डी, झारखंड राज्य की। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, प्रतिभा पाटिल के बाद भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? सही आंसर है option C, Draupadi Murmu. Next question, Draupadi Murmu को किस विधानसभा द्वारा 2007 में सर्वश्रेष्ठ विधायक के लिए नीलकंठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। सही आंसर है ऑप्शन सी, ओडिशा विधानसभा द्वारा। तो ये आपको याद रखना है।
अब जो फ्रेंड्स राष्ट्रपति के चुनाव हुए हैं उनमें कुल कितने वोट मिले हैं उसके बारे में जान लेते हैं। राष्ट्रपति चुनाव के वोटों की गिनती कुल चार राउंड में हुई है, ये आपको याद रखना है। चुनाव में कुल चार हज़ार सात सौ चौवन वोट पड़े थे। गिनती के वक्त चार हज़ार सात सौ एक वोट वैध और तिरपन वोट अमान्य पाए गए, ये भी आपको याद रखना है। राष्ट्रपति चुने जाने के लिए कुल वोटों की वैल्यू पाँच लाख अट्ठाईस हज़ार चार सौ इक्यानवे न्यूनतम होनी चाहिए, ये भी आपको याद रखना है। पर द्रौपदी मुर्मू को कुल 2824 वोट मिले हैं, जिसकी वैल्यू छः लाख छिहत्तर हज़ार आठ सौ तीन बनी है, जिसके कारण ये विजयी रही हैं। या इनके विरुद्ध कौन थे? वहीं यशवंत सिन्हा, जिनको कि 1877 वोट मिले हैं, जिसकी वैल्यू तीन लाख अस्सी हज़ार एक सौ सतहत्तर बनी है, तो ये भी आपको याद रखना है। अब मैं आपको भारत के राष्ट्रपति से जुड़े महत्वपूर्ण अनुच्छेद करवा देता हूँ, और ये जो राष्ट्रपति से जुड़े महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं ये हमारे संविधान के भाग नंबर पाँच में है, ये भी आपको याद रखना है। तो पहला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में भारत के राष्ट्रपति के बारे में बताया गया है? काफी इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है ये। सही आंसर है अनुच्छेद बावन, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, संघ की कार्यकारी शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है, ऐसा कौन सा अनुच्छेद बताता है? तो अनुच्छेद तिरपन। राष्ट्रपति के चुनाव में मतदान कौन करेगा? इसके बारे में अनुच्छेद चौवन बताता है, ये आपको याद रखना है। राष्ट्रपति के चुनाव की विधि, ये काफी इंपॉर्टेंट है और ये बताता है हमें अनुच्छेद पचपन। अनुच्छेद चौवन और पचपन आपको याद रखने हैं, ये दोनों काफी इंपॉर्टेंट हैं। राष्ट्रपति के पद का कार्यकाल, ये हमें अनुच्छेद छप्पन बताता है। पुनर्निर्वाचन के लिए पात्रता अनुच्छेद सत्तावन बताता है। राष्ट्रपति के लिए चुनाव हेतु योग्यता, इसके बारे में अनुच्छेद अट्ठावन बताता है। तो ये अनुच्छेद आपको याद रखने हैं सभी के सभी। अब आपके लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि हमारी अर्धवार्षिकी Current Affairs की बुक लॉन्च हो चुकी है, जिसमें हमने जनवरी से जून तक के सभी Current Affairs को वन लाइनर फॉर्म में और एमसीक्यूज फॉर्म में आपके लिए प्रोवाइड करवाया है और लास्ट में आपके लिए पंद्रह टेस्ट के सेट्स भी रखे हैं, जिससे कि आपकी Current Affairs की तैयारी काफ़ी अच्छे तरीके से हो जाएगी। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये बुक आपको हर एक एग्जाम में काफ़ी हेल्प करने वाली है और इस बुक को आप अमेजॉन और फ्लिपकार्ट से भी बाय कर सकते हैं। तो इस बुक को आप जब भी बाय करें फ्रेंड्स, हमारे चैनल्स के ट्रेडमार्क्स को देखकर ही बाय करें। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन। अब मैं आपको भारत के चर्चित राष्ट्रपतियों के बारे में बता देता हूँ। पहली हैं प्रतिभा सिंह पाटिल, ये भारत की बारहवीं राष्ट्रपति रह चुकी हैं। देश की पहली महिला राष्ट्रपति भी ये यही थी। इनका कार्यकाल 2007 से 2012 तक था और ये राजस्थान की गवर्नर भी रह चुकी हैं 2004 से 2007 तक। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, ये ग्यारहवें राष्ट्रपति रह चुके हैं भारत के और भारत के राष्ट्रपति ये कब से कब तक थे? 2002 से 2007 तक, ये भी आपको याद रखना है। और इन्हें मिसाइल मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, कई सारे एग्जाम में पूछा गया है।
भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? तो ये आपको याद रखना ही रखना है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो कि बिहार से थे। भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर जाकिर हुसैन, जो कि तीसरे नंबर के राष्ट्रपति थे भारत के। भारत के पहले दलित राष्ट्रपति कौन थे? ये थे के आर नारायणन, जो कि दसवें नंबर के थे। भारत के पहले सिख राष्ट्रपति कौन थे? ज्ञानी जैल सिंह, जो कि सातवें नंबर के थे। भारत के कौन निर्विरोध राष्ट्रपति चुने गए थे? नीलम संजीव रेड्डी, और ये छठवें नंबर के थे। अपने कार्यकाल के दौरान किस राष्ट्रपति की मृत्यु हो गई थी? तो ये दो थे, डॉक्टर जाकिर हुसैन और फखरुद्दीन अली अहमद। डॉक्टर जाकिर हुसैन पहले नंबर के थे और फखरुद्दीन अली अहमद पाँचवें नंबर के थे, ये भी आपको याद रखना है। अब मैं आपको फ्रेंड्स भारत के राष्ट्रपति के महत्वपूर्ण प्रश्न वन लाइनर फॉर्म में करवा देता हूँ। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ये भी आपको याद रखने हैं। पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में निर्वाचित राष्ट्रपति का प्रावधान किस देश से लिया गया है? सही आंसर है अमेरिका देश से। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। किस अनुच्छेद में कहा गया है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी? अनुच्छेद 75 में। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के शपथ के बारे में बताया गया है? अनुच्छेद 60 में, यह आपको याद रखना है। राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? भारत के मुख्य न्यायाधीश। राष्ट्रपति पद की योग्यता क्या होती है? तो ये आपको पॉइंट्स याद रखने हैं। वह भारत का नागरिक होना चाहिए, 35 वर्ष की आयु पूरा कर चुका हो, लोकसभा सदस्य बनने योग्य हो, किसी लाभ के पद पर ना हो, तो ये पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? 5 वर्ष का, ये आपको याद रखना है। किसी भी राज्य के ऊपर राष्ट्रपति शासन लगाने की शक्ति किसके पास होती है? तो ये हमारे राष्ट्रपति के पास होती है। संसद के लोकसभा और राज्यसभा के अलावा तीसरा अंग कौन सा है? तो तीसरा अंग है राष्ट्रपति। भारतीय संविधान के अनुसार कोई व्यक्ति कितनी बार राष्ट्रपति बन सकता है? तो कितनी बार भी कोई भी व्यक्ति राष्ट्रपति बन सकता है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? 35 वर्ष, ये आपको याद रखनी है। राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे दे सकता है? उपराष्ट्रपति को। संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राष्ट्रपति असामान्य स्थिति में अध्यादेश जारी कर सकता है? अनुच्छेद 123 के अकॉर्डिंग। संसद द्वारा राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया कितने दिन पूर्व सूचना के बाद शुरू की जाती है? 14 दिन के बाद। किसके हस्ताक्षर के बिना कोई कानून नहीं बन सकता है? तो ये हैं हमारे राष्ट्रपति। लोकसभा के प्रथम सत्र को कौन संबोधित करता है? राष्ट्रपति जी। राष्ट्रपति के त्यागपत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसे देता है? लोकसभा अध्यक्ष को।
राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत देश में युद्ध या बाहरी आक्रमण की स्थिति में आपातकाल लगा सकता है? अनुच्छेद तीन सौ बावन के अकॉर्डिंग। किस अनुच्छेद द्वारा राष्ट्रपति द्वारा राज्यों पर राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है? अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अकॉर्डिंग। राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आर्थिक संकट की स्थिति में आपातकाल लगा सकता है? अनुच्छेद 360 के अनुसार। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए अधिकतम आयु कितनी होनी चाहिए? कोई आयु सीमा नहीं है, ये भी आपको याद रखना है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो की कंटेंट अच्छा लग रहा है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति का रिक्त पद कितने दिनों के अंदर भरना होता है? छह माह के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के उल्लंघन में राष्ट्रपति को उसके पद से कैसे हटाया जाता है? महाभियोग द्वारा। राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? अमेरिका देश के संविधान से। संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति पर महाभियोग के बारे में बताया गया है? अनुच्छेद इकसठ में। किसके वेतन पर आयकर नहीं लगता है? राष्ट्रपति की वेतन पर। क्षमादान अथवा मृत्युदंड पाए अपराधी की सजा पर फैसले लेने का अधिकार किसके पास होता है? राष्ट्रपति के पास। संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति क्षमादान की शक्ति के बारे में बताया गया है? अनुच्छेद बहत्तर में। किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा में विशेष ज्ञान या व्यवहारिक अनुभव रखने वाले 12 व्यक्तियों को राज्यसभा में मनोनीत कर सकता है? अनुच्छेद 80 के अनुसार। देश के सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? राष्ट्रपति। मौलिक अधिकार को कौन निलंबित कर सकता है? सही आंसर है राष्ट्रपति। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? सही आंसर है राष्ट्रपति। देश के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। वह राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करता है परंतु राष्ट्र का नेतृत्व नहीं करता, यह कथन किसके लिए लागू होता है? राष्ट्रपति के लिए। लोकसभा को भंग करने की शक्ति किसके पास होती है? राष्ट्रपति के पास। भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? राष्ट्रपति। भारत का संवैधानिक प्रधान कौन होता है? राष्ट्रपति। राष्ट्रपति के पास कितने तरह की वीटो शक्ति होती है? तीन तरह की, ये आपको याद रखना है। समान अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली द्वारा किसका चुनाव होता है? राष्ट्रपति का। नेक्स्ट है, एकल संक्रमणीय मत पद्धति द्वारा किसका चुनाव होता है? राष्ट्रपति का। राष्ट्र का अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रपति।
केंद्र की संसद कार्यपालिका की शक्ति किसमें निहित होती है? राष्ट्रपति में। प्रधानमंत्री पद की नियुक्ति करने का अधिकार किसके पास होता है? राष्ट्रपति के पास। देश के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किसके द्वारा होती है? राष्ट्रपति द्वारा। भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति कितने समय के लिए राष्ट्रपति पद पर कार्य कर सकता है? अधिकतम छह महीने के लिए। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको याद रखना है। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। संविधान के अनुसार देश का कार्यपालिका अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रपति। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो ये भी राष्ट्रपति करते हैं। वित्त आयोग को कौन नियुक्त करता है? राष्ट्रपति जी। संसद की संयुक्त अधिवेशन को कौन संबोधित करता है? राष्ट्रपति। संसद के किस सदन में राष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग लाया जा सकता है? किसी भी सदन में। तो ये आपको याद रखने हैं। तो ये थे फ्रेंड्स राष्ट्रपति के रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अब मैं आपको बुक के बारे में एक बार फिर इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। हमारी अर्धवार्षिकी Current Affairs की बुक लॉन्च हो चुकी है फ्रेंड्स, जिसमें हमने जनवरी से जून तक के सभी Current Affairs को एमसीक्यूज फॉर्म में और वन लाइन फॉर्म में आपके लिए प्रोवाइड करवाया है और लास्ट में आपके लिए पंद्रह टेस्ट के सेट भी रखे हैं, जिससे कि आपकी Current Affairs की तैयारी काफ़ी अच्छे तरीके से हो जाएगी। और ये बुक आपको हर एक एग्जाम में काफ़ी हेल्प करने वाली है। इस बुक को आप अमेज़न और फ्लिपकार्ट से भी बाय कर सकते हैं। तो जब भी आप इस बुक को बाय करें फ्रेंड्स, हमारे चैनल्स के ट्रेडमार्क्स को देखकर ही बाय करें। तो ये था हमारा आज का वीडियो, जिसमें मैंने आपको द्रौपदी मुर्मू जी और राष्ट्रपतियों के बारे में इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे दी। आशा करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो का कंटेंट और क्वालिटी अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अपना फीडबैक हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तो चलिए अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and wish you all the best.